हे गाइस, मैं हूं Megha, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? होप कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ haldi makeup look. इसे आप अगर किसी हल्दी फंक्शन में जा रहे हो तो कर सकते हो, या फिर अगर आप खुद ब्राइड हो, आपकी खुद की हल्दी है तो भी आप इसे कर सकते हो। आ, मैंने येलो कलर की साड़ी पहनी है, तो आप येलो कलर की कोई भी ड्रेस पहन रहे हो, अगर साड़ी पहन रहे हो या शरारा पहन रहे हो, कोई भी पहन रहे हो तो आप उसके साथ ये वाला makeup look कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया, फिर मैं लगा रही हूँ टोनर, अच्छे से अप्लाई कर लिया अपने फेस पे। नेक्स्ट अब मैं मॉइस्चराइज़र लगाऊंगी। मॉइस्चराइज़र को अच्छे से मैंने अपने फेस पे लगा लिया है। अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लीजिए अपने फेस को। नेक्स्ट अब मैं लगा रही हूँ primer. यहाँ पे INSIGHT Cosmetics का primer लगा रही हूँ मैं। अच्छे से primer को मिक्स कर लिया। primer जो होता है वो आपके फेस को प्रोटेक्ट करता है, मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग रखता है, अच्छे से प्रिपेयर करता है आपके फेस को मेकअप के लिए। अब मैं यहाँ पे foundation लगा रही हूँ, Maybelline fit me foundation, मेरा शेड है 128। पहले मैंने डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पे लगा लिया। अब मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्यूटी ब्लेंडर को पहले मैंने अच्छे से भिगो के निचोड़ लिया है ताकि ये डैम्प हो जाए। अब मैं अच्छे से अपने पूरे फेस पे foundation को ब्लेंड कर रही हूँ। आपको अच्छी तरह से पूरे फेस को ब्लेंड करना है, मेकअप को अच्छे बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। अच्छे से मैंने यहाँ पे ब्लेंड कर लिया है। आईज़ के ऊपर भी, नेक पे भी मैंने foundation अप्लाई कर लिया है, ब्लेंड कर लिया। अब मैं यहाँ पे लगा रही हूँ कंसीलर। कंसीलर जो होता है वो आपके मार्क्स को छुपाता है। जहाँ पे भी आपके मार्क्स हैं वहाँ पे आप अप्लाई कर लो कंसीलर को। अंडर आइज़ में भी मैंने अप्लाई कर लिया। अब मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर से कंसीलर को भी अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। डैप डैप करते हुए जहाँ जहाँ पे मैंने कंसीलर लगाया था वहाँ पे ब्लेंड कर लिया। अब मैं यहाँ पे कलर सेंस का लूज़ पाउडर लगा रही हूँ। आप या तो लूज़ पाउडर लगा सकते हो या फिर कॉम्पैक्ट लगा सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे आप कर सकते हो। अच्छे से अपने पूरे मेकअप बेस को सेट कर लीजिए पाउडर के साथ। अब मैं क्या कर रही हूँ, क्योंकि मैंने पहले Eye MakeUp नहीं किया था, मैंने बेस मेकअप करने के बाद Eye MakeUp करना है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे loose powder से ना आइज़ के नीचे डैप डैप करके लगा लिया है, ताकि जब मैं Eye MakeUp करूँ तो जो भी फॉल आउट्स हो उन्हें मैं एक साथ रिमूव कर सकूँ, उससे मेरा बेस मेकअप जो है वो ख़राब ना हो। तो अब यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर का eyeshadow लिया था और मैं उससे अपनी क्रीज़ को बिल्ड कर रही हूँ।
क्रीज को बिल्ड करने से ना आपकी आईज़ गहरी दिखाई होती हैं और जो भी आप आई शेडो अप्लाई करते हो ना वो अच्छा अच्छा सा लुक आता है। अब मैं यहाँ पे येलो कलर का आई शेडो यूज़ कर रही हूँ, अप्लाई कर रही हूँ फ्लैट ब्रश से। ये येलो कलर का है, येलो कलर का आई शेडो मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने आईलिड्स पे, क्योंकि ना ये अच्छे से निकल नहीं रहा था, आ नहीं रहा था कलर। तो मैंने क्या किया, makeup fixer को ब्रश पे पहले अप्लाई कर लिया, फिर अब मैं आई शेडो को अप्लाई कर रही हूँ। तो आप देख सकते हो अब ये कलर ना अच्छी तरह से आ रहा है, आई शेडो आ रहा है उभर के। पहले ये बहुत कम कम सा आ रहा था तो इसलिए मैंने makeup fixer यूज़ किया। आप ऐसा कर सकते हो, या तो आप पानी में ना हल्का सा पानी में भिगा के फिर आप ब्रश से कर सकते हो आई शेडो को। तो मैं यहाँ पे लाइट येलो कलर का मैंने आगे वाले पार्ट में लगा लगाया आई शेडो, और अब मैं पीछे वाले कॉर्नर्स पे ना ग्रीन कलर का लगा रही हूँ, क्योंकि मेरा जो ब्लाउज़ है उसमें ग्रीन कलर है, तो इसलिए मैं यहाँ पे येलो और ग्रीन दोनों मिक्स करके कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे अपनी आईब्रोज़ को सेट कर रही हूँ Eyebrow pencil से। ये ब्राउन कलर की Eyebrow pencil है मेरे पास। तो पहले मैं आउटलाइन कर रही हूँ आईब्रोज़ की। आउटलाइन करने के बाद उसमें बिल्कुल हल्के हल्के से मैं फिल कर रही हूँ आईब्रोज़ को। बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना मुझे, लाइट लाइट सा ही करना है। आगे वाले पार्ट में वर्टिकल स्ट्रोक्स देते हुए कर लिया मैंने। अब मैं दूसरा वाला आईब्रो भी फिल कर रही हूँ। इस बार ना मेरे आईब्रोज़ का शेप जो है वो अच्छा नहीं हुआ, थोड़ा अजीब सा ही हो गया है, क्योंकि ग्रोथ अच्छी नहीं थी तो मैंने बीच में ही आईब्रोज़ करा लिए, तो थोड़ी अजीब सी शेप हो गई है, इसलिए मुझे Eyebrow pencil से उसे ठीक करना है। मेकअप की ये क्वालिटी होती है ना कि आपके फेस में कुछ भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी सही नहीं हो, जैसे कि स्किन टोन या फिर मार्क्स हों, पिंपल्स हों, आईब्रोज़ सही नहीं हो, तो आप उसे मेकअप से ठीक कर सकते हो। यहाँ पे आ, मैंने पाउडर वाला Eyebrow pencil लिया है, मैं इसका लिंक भी आपको डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में। अब मैं यहाँ पे आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। आज मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा बोल्ड आईलाइनर अप्लाई करूँगी। पहले जैसे मैं लाइट आईलाइनर लगाती थी, इस बार मैंने सोचा कि मैं बोल्ड लाइनर लगाऊंगी और इस बार मैं काजल नहीं लगाऊंगी। तो देखती हूँ कैसा लगता है ये लुक। आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो मैं यहाँ पे आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। अब मैंने क्या किया ना, नीचे क्योंकि मुझे काजल नहीं अप्लाई करना है तो मैंने आई शेडो जो ग्रीन कलर का मैंने लगाया हुआ है आउटर कॉर्नर्स पे, वही फ्लैट वाले ब्रश से लेके नीचे लगा लिया। आप ऐसा कर सकते हो, जब भी आप आई शेडो अप्लाई करो ना तो नीचे भी वो वाला कलर थोड़ा सा हल्का हल्का सा नीचे भी लगाओ।
मैंने पाउडर रिमूव कर दिया था, अब मैं यहाँ पे कॉन्टूरिंग कर रही हूँ। ये मेरी फेवरेट वाली कॉन्टूरिंग डो स्टिक है, जिससे कॉन्टूरिंग करना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। तो मैंने अपने चिक्स, नोज़ और चिन की कॉन्टूरिंग कर रही हूँ यहाँ पे। ब्रश से मैं ब्लेंड कर रही हूँ। पीछे करते करते आपको कॉन्टूरिंग करनी होती है। और अब मैं नेक की, चिन की कॉन्टूरिंग कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे नोज़ की कॉन्टूरिंग कर रही हूँ, छोटे वाले ब्रश के साथ नोज़ की कॉन्टूरिंग कर रही हूँ मैं यहाँ पे, अच्छे से ब्लेंड करते करते। कॉन्टूरिंग जो है वो अलग अलग सा पता नहीं होना चाहिए, तो अच्छे से ब्लेंड कर लो आप। अब मैं यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने लाइट पिंक कलर का, कोरल पिंक कलर का ब्लश अप्लाई कर लिया है अपने चीक बोन्स पे, नोज़ पे, फॉरहेड पे और चिन पे भी कर लिया। अब मैं यहाँ पे हाइलाइटर लगा रही हूँ। हाइलाइटर आप अपनी आईब्रो बोन्स को ज़रूर हाईलाइट करो। आ, मैंने नोज़ पे, चिन पे और चीक बोन्स पे, लिप्स के ऊपर, चिन पे हर जगह लगा लिया हाइलाइटर। अब मैं हल्के हल्के से ब्रश से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। पूरा ब्लेंड नहीं करना, पता चलना चाहिए कि आपने हाइलाइटर लगाया है, हल्का सा ग्लो आना चाहिए, तो बिल्कुल हल्के हल्के से इसे ब्लेंड करना है। मैंने आईज़ के इनर कॉर्नर्स पे भी लगा लिया था हाइलाइटर। अब मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, जो कि मैं पहले भूल गई थी करना, तो मैं कर रही हूँ यहाँ पे। नीचे वाले आई लैशेज़ पे भी हल्का हल्का सा अप्लाई करना है, तो इससे आपके आई लैशेज़ ना घनी दिखेंगे। अब मैं यहाँ पे लिपस्टिक लगा रही हूँ। मेरे पास है Lakme enrich satin की पिंक कलर की लिपस्टिक। शेड मुझे याद नहीं है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। अगर आप ख़रीदना चाहो तो वहाँ से ले लो। ये पिंक कलर की लिपस्टिक मैं लगा रही हूँ। अब मैं यहाँ पे लगाने वाली हूँ बिंदी। पहले मैं सोच रही थी कि येलो कलर की बिंदी लगाऊँ, फिर मुझे लगा नहीं नहीं, थोड़ा सा डार्क लगाती हूँ तो अच्छा आएगा, ये उभर के आएगा। तो मैंने ग्रीन कलर की बिंदी लगाई है। अब मैं यहाँ पे makeup fixer से अपने मेकअप को फिक्स कर रही हूँ, सेट कर रही हूँ। अब आप इसे नेचुरली सूख जाने दो। अब मैंने यहाँ पे साड़ी पहन ली है। अब बारी है ज्वेलरीज पहनने की। तो मैं यहाँ पे येलो कलर का झुमका पहन रही हूँ। अब मैं अपना हेयर स्टाइल करने वाली हूँ। तो हेयर स्टाइल मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ, तो मैंने सोचा चलो आज खुले नहीं रखते बालों को, हल्का सा ना हाफ ओपन रखते हैं। तो मैंने ऐसे छोटे छोटे पार्ट्स लेके पार्ट लेके पीछे घुमाते घुमाते ये वाला हेयर स्टाइल कर रही हूँ मैं। दोनों साइड से कर लूँगी।
हल्का सा ना फोल्ड करते करते आप एक एक पार्ट्स ले लो, फिर फोल्ड करते करते पीछे मैंने पिनअप कर लिया। दूसरी साइड से भी वही कर रही हूँ, सेम कर रही हूँ मैं। साइड से पार्ट्स लेके फिर मैंने पिनअप कर दिया। अब मैं अपने हेयर्स को आगे कर लूँगी पीछे वाला बालों को ना, तो अच्छे लगेंगे ये। तो बस अब मुझे बैंगल्स पहनने हैं। तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताओ कि ये वाला लुक आपको कैसा लगा, ये हेयर स्टाइल कैसा लगा आपको। और ये वाली साड़ी भी मैंने मिंत्रा से ली थी, तो आप मुझे ज़रूर बताओ कि ये वाला लुक आपको कैसा लगा। और जल्दी मिलती हूँ आपसे अपने नई वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye.